Hello everyone, I am Priyanka और जो आज की हमारी क्लास रहेगी इस क्लास में हम Exercise 13.5 स्टार्ट कर रहे हैं। सो, Exercise 13.5 के इंट्रोडक्शन में हमने पढ़ा था बर्नौली ट्रायल्स और बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन। तो ये कुछ अलग नहीं है, जिस तरीके से हम Probability डिस्ट्रीब्यूशन फाइंड करना सीखे हैं तो यहाँ पर भी वही Probability फाइंड करना है अलग-अलग ट्रायल्स की। तो ज़रूरी ये है कि आपको बर्नौली ट्रायल्स, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन, ये इसका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, क्योंकि इसके इंट्रोडक्शन वीडियो में हमने एग्जाम्पल के साथ सारा सब कुछ समझाया है कि ट्रायल्स जो हैं उनको बर्नौली ट्रायल्स क्यों कहते हैं। तो क-, कुछ अलग-अलग कंडीशंस रहती हैं, अगर वो कंडीशन सेटिस्फाई होती हैं तभी जाके आपके जो ट्रायल्स हैं वो बर्नौली ट्रायल्स होंगे। इसके बाद जो बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन है उसको हम बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन क्यों कहते हैं, क्योंकि बाइनोमियल एक्सपेंशन जो है उसी से आपका ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है आया है, इसीलिए उसको हम कहते हैं बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन है। ये आपका Probability डिस्ट्रीब्यूशन ही, ठीक है। तो पूरा कॉन्सेप्ट तो अब यहाँ नहीं समझेंगे क्योंकि हम ऑलरेडी समझ चुके हैं, ठीक है। तो इसीलिए आपको देखना पड़ेगा इंट्रोडक्शन वीडियो, अगर नहीं देखा है तो, देखा है तो फिर कोई बात ही नहीं है, सब कुछ समझ में आ ही जाने वाला है, ठीक है। लेकिन नहीं देखा है तो इसके लिए लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे चैप्टर की playlist की लिंक है, तो वहां से आप कोई भी चैप्टर देख सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आता है तो लाइक भी करना है। चलो, सो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 में बोला जा रहा है a die is thrown 6 time. तो यहाँ पर आपको क्लियर दिख रहा है कि भाई डाई को 6 बार हम थ्रो कर रहे हैं। कहने का मतलब ये है कि 6 बार डाई को थ्रो करना बहुत सारे आउटकम हो जाएंगे। तो इसीलिए ऐसी जब कंडीशंस आ जाती हैं तब हमको ध्यान देना है कि यहाँ पर नॉर्मली हम सॉल्व नहीं कर पाएंगे, तो यहाँ पर हम बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन और हमारे जो बर्नौली ट्रायल्स हैं उन्हीं का यूज करके हम इसको सॉल्व कर पाएंगे। तो पहली चीज हो गई कि डाई को हम थ्रो कितनी बार कर रहे हैं, 6 बार। तो एक डाई को एक बार थ्रो करा, दूसरी बार करा, तीसरी बार करा, चौथी बार करा, पांचवी बार करा, छठी बार करा, तो अलग-अलग 6 बार हम थ्रो कर रहे हैं, मतलब ये ट्रायल हो गया आपके 6 ट्रायल, ठीक है। अब आगे बोला जा रहा है if getting an odd number is a success. तो यहाँ पर भाई ये जो सक्सेस वाला वर्ड है इसको ध्यान में रखना है। अब क्वेश्चन में अब सक्सेस और फेलियर आपको लेना कैसे है, इस चीज का ध्यान रखें कि जो आपको क्वेश्चन में दिया है अब वो कुछ भी दिया हो उसको आप सक्सेस लेकर चलेंगे, उसके अलावा जो भी रहेगा वो रहेगा आपका फेलियर। तो हालांकि एग्जाम्पल में अपन ने समझा था और ये क्वेश्चन और समझ लेंगे, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो getting an odd number is a success, तो जो यहाँ पर जो नंबर ऑफ सक्सेस रहेंगी ना वही आपका रहेगा एक्स, ठीक है। इसके बाद पूछा है what is the probability of, first part है 5 सक्सेस। तो अभी हमने फर्स्ट पार्ट लिया है, लेकिन इस तरह के क्वेश्चन को करने से पहले आपको क्या-क्या चीजों की जरूरत लगी, क्योंकि Probability पूछी है 5 सक्सेस की, तो ये फॉर्मूला हमको पता है, ठीक है, ये हम पढ़कर आ रहे हैं। क्या फॉर्मूला हम पढ़कर आ रहे हैं कि Probability अगर हमको फाइंड करना है, ठीक है। अब यहाँ पर 5 सक्सेस बोला है तो 5 की जगह हम लिख-, लिखते हैं अपना x equal to x success ठीक है, इन कितने ट्रायल्स, यहाँ सिक्स ट्रायल्स हैं, लेकिन एन ट्रायल्स की अपन बात कर रहे हैं। तो इसके लिए फॉर्मूला अपन ने पढ़ा था एन सी एक्स, स्मॉल पी की डिग्री एक्स, स्मॉल क्यू की डिग्री एन माइनस एक्स। तो ये फॉर्मूला अपन पढ़कर आए हैं, इसी फॉर्मूले का अपन यूज करेंगे। इसलिए सबसे पहला काम आपका है कि एन क्या है यहाँ पर, स्मॉल पी क्या है, स्मॉल क्यू क्या है, ये तीनों चीजें फाइंड करना फर्स्ट पार्ट पे जाने से पहले, क्योंकि फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों में आपको इन तीनों चारों चीजों की जरूरत लगेगी। ओके, ठीक है, चलो तो अपने को सबसे पहले तो क्या-क्या चीजें चाहिए हैं सॉल्व करने से पहले, अपन वो यहाँ पर सारी चीजें लिख लेंगे। तो देखिए, जैसा कि यहाँ पर बोला गया कि डाई को हम छह बार थ्रो कर रहे हैं, तो यहाँ पर ट्रायल्स कितने हो जाएँगे, सिक्स। पहली बात अपने को क्लियर हो गई, ठीक है। और क्योंकि ये हम देख रहे हैं कि एक बार थ्रो करा, फिर दूसरी बार, फिर तीसरी बार, तो छह बार थ्रो कर रहे हैं, तो ये रिपीटेटिवली हो रहा है, तो इसलिए ये हमारे हो गए अपने बर्नौली ट्रायल्स। अब इसके बाद आगे चलते हैं, इन्होंने बोला if getting an odd number is a success, तो भाई यहाँ पर सक्सेस क्या है, गेटिंग एन ऑड नंबर। तो अगर एक ट्रायल की बात करें, है तो यहाँ छह ट्रायल, लेकिन एक ट्रायल की बात करें तो जब हम, जब हम एक बार डाई को थ्रो करते हैं तो कौन कौन से नंबर आते हैं, वन आता है, टू आता है, थ्री आता है, फोर आता है, फाइव आता है और सिक्स आता है। बात समझ में आ रही है? ये छह नंबर अपने आएँगे एक बार अगर एक ट्रायल की बात करें, ठीक है, क्योंकि एक साथ सारे ट्रायल की बात नहीं कर रहे, हम एक ही ट्रायल की बात कर रहे हैं कि एक ट्रायल में अपने ये छह नंबर आएँगे। अब इनमें से ऑड नंबर कौन कौन से हैं तो आप देख लो, वन थ्री फाइव, ठीक है, समझ में आ गई बात। और अपना जो नंबर ऑफ सक्सेस होता है वही होता है अपना एक्स। एक्स इक्वल टू क्या होता है, नंबर ऑफ सक्सेस, जिसको हम स्मॉल एक्स से शो करते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि सक्सेस की Probability और फेलियर की Probability. तो यहां लिखेंगे Probability ऑफ सक्सेस, और हम ये चीज बहुत अच्छे तरीके से समझ चुके हैं इंट्रोडक्शन में कि सक्सेस की Probability को स्मॉल पी से हम शो करते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर सक्सेस की Probability मतलब अगर हम एक डाई को थ्रो करते हैं तो गेटिंग एन ऑड नंबर जो है ये आपकी सक्सेस है, क्लियर बोला जा रहा है कि if getting an odd number is a success, अगर सक्सेस जो है ये गेटिंग एन ऑड नंबर है तो इसकी Probability आप कैसे फाइंड करेंगे भाई, number of favourable outcome over total possible outcome. एक डाई को जब हम थ्रो करेंगे तो टोटल छह आउटकम आएँगे। अब उसमें से ऑड नंबर कितने हैं आपके, तीन, आप देख रहे हैं वन थ्री फाइव, तो ये हो गई आपकी सक्सेस की Probability.
अब इसके अलावा जो बचता है अपना वो होती है अपनी फेलियर की Probability, जिसको स्मॉल क्यू से शो करते हैं। तो इसके अलावा बचा कौन है, टू बचा है, फोर बचा है, सिक्स बचा है। तो यहाँ पर भी number of favourable outcome over total possible outcome, तो ये हो जाएगा वन अपॉन टू, ये भी आ जाएगी वन अपॉन टू। तो पहली चीज यहाँ पर अपन ने फाइंड कर ली। ये चीज आपको सबसे पहले फाइंड करना है इस तरह के क्वेश्चंस में कि आपको एन की वैल्यू चाहिए, स्मॉल पी की वैल्यू चाहिए, स्मॉल क्यू की वैल्यू चाहिए। बात क्लियर हो गई। चलो अब अपन चलते हैं अपने फर्स्ट पार्ट पे। फर्स्ट पार्ट में बोला है फाइव सक्सेस, हमको Probability फाइंड करना है फाइव सक्सेस की। तो फाइव सक्सेस मतलब क्या हो गया, नंबर ऑफ सक्सेस, मतलब स्मॉल एक्स की वैल्यू कितनी है यहाँ पर फाइव। हमको बताना है Probability ऑफ यहाँ पर फाइव सक्सेस। तो स्मॉल एक्स कहाँ गया, सॉरी स्मॉल एक्स क्या है अपना यहाँ पर फाइव। क्लियर हो गई बात। अब इसके लिए फॉर्मूला अभी मैंने आपको बताया था कि अगर Probability आपको फाइंड करना x equal to small x की, तो ये फॉर्मूला होता है एन सी एक्स, ठीक है, पी की डिग्री एक्स और क्यू की डिग्री एन माइनस एक्स, ठीक है। तो यहाँ पर आप फॉर्मूले में वैल्यू रख दीजिए, सारी वैल्यू आपके पास है ही, ठीक है। तो यहाँ पर रखते हैं अपन वैल्यू। तो Probability ऑफ एन, एन कितना है six C five, small x की वैल्यू फाइव, ठीक। इसके बाद अपना यहाँ पर पी, पी क्या है, Probability ऑफ सक्सेस हाफ, कितनी वैल्यू है इस पे, डिग्री कितनी है एक्स, एक्स मतलब अपना कितना हो गया फाइव। इसके बाद ये भी अपना आया है हाफ, क्यू की वैल्यू हाफ आई है ना, और एन माइनस एक्स, तो एन कितना है अपना सिक्स माइनस फाइव, तो चाहो तो लिख लो, बस इसको सॉल्व करना है। अब भाई ये चीज़ अपन क्लास इलेवेंथ में पढ़कर आए हैं, एन सी एक्स, अब वहाँ आर होता था, यहाँ एक्स है, तो ये होता है factorial n upon n minus x factorial और फैक्टोरियल एक्स। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। एन कितना है अपना factorial six upon six minus five यानी फैक्टोरियल वन, और यहाँ आ जाएगा फैक्टोरियल फाइव। अब फैक्टोरियल सिक्स को अगर आप ओपन करते हैं तो six into factorial five upon factorial five, five से फाइव कैंसिल, बचा कितना सिक्स, ठीक है। तो सिक्स सी फाइव को सॉल्व किया तो सिक्स आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर देखें ये हाफ की डिग्री फाइव और ये हाफ की डिग्री सिक्स माइनस फाइव यानी वन, ठीक है। तो हाफ की डिग्री फाइव, हाफ की डिग्री वन, दोनों को ऐड कर लेंगे, मतलब बेस सेम है तो डिग्री ऐड हो जाएँगी, तो हाफ की डिग्री हो जाएगा सिक्स। बात क्लियर हो गई। ये सिक्स इसके मल्टीप्लाई में है, सिक्स इंटू हाफ की डिग्री सिक्स, क्लियर। अब इसके बाद और आगे अगर आप इसको सॉल्व करते तो ये हो जाएगा six into one upon two की डिग्री सिक्स यानी सिक्सटी फोर, ठीक है। और अगर आप सॉल्व करेंगे तो टू से कैंसिल करेंगे तो two three jar six, two three jar six, two two jar four, तो थ्री अपॉन थर्टी टू आ गई आपकी Probability ऑफ गेटिंग फाइव सक्सेस। बात क्लियर हो गई, ठीक है। तो ये जो कुछ चीजें हैं ना आपकी, ये जो चीजें हैं ये आपको सॉल्व करते आना चाहिए, और ये चीजें हम ऑलरेडी क्लास इलेवेंथ में कर चुके हैं, तो इतनी दिक्कत अपने को नहीं आने वाली, ठीक है। क्लियर हो गई बात। तो ये फॉर्मूला भी हमने देखा ही था, ये फॉर्मूला भी हमने देखा ही था इंट्रोडक्शन में, ठीक है। तो ये फर्स्ट पार्ट हुआ है, इसको नोट करिए। अब अपन करेंगे इसका सेकंड पार्ट। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन का अब अपन कर रहे हैं सेकंड पार्ट। तो हालाँकि हर पार्ट में आपको ये अलग-अलग लिखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपने एक बार लिख दिया है, फर्स्ट सेकंड थर्ड में आपको वही चीज़ रखनी है। अब क्योंकि हम सेकंड पार्ट अलग से कर रहे हैं इसलिए ये वैल्यू मैंने पहले से लिख रखी है कि ये कैसे फाइंड किया ये आपको पता ही है, फर्स्ट पार्ट में हमने देख लिया। अब यहाँ पर आप देखें हमको क्या बोला जा रहा है, at least five success, probability of getting at least five success, ठीक है। तो इसको लिखेंगे कैसे अपन, इसको अपन लिखेंगे probability ऑफ एटलीस्ट कम से कम फाइव, ज्यादा से ज्यादा इससे हो सकता है, ठीक है, ये कम से कम फाइव और इससे ज्यादा एक्स की वैल्यू हो सकती है। बात क्लियर हुई? तो इसमें आपका फाइव भी इंक्लूड रहेगा और सिक्स क्योंकि इक्वल लगा, एटलीस्ट कम से कम फाइव, ज्यादा से ज्यादा फाइव से ज्यादा जो भी रहे, तो फाइव तो रहेगा और सिक्स भी आ जाएगा, बस बात ही खत्म हो गई यहाँ पे। तो इसको अपन सॉल्व कर लेंगे तो ये हो जाएगा probability of x is greater than and equal to five and at least five, इसको लिख सकते हैं probability of x equal to five plus probability of x equal to six. ऐसा हमने क्यों लिखा? क्योंकि यहाँ पर एटलीस्ट कम से कम फाइव की बात हो रही है, मतलब फाइव भी आ सकता है या फिर सिक्स भी आ सकता है, ये दो ही नंबर हैं जो बड़े हैं, ठीक है, क्लियर। अब इसको सॉल्व करते नहीं आता क्या? बिल्कुल कर लेंगे। तो फॉर्मूला अपना वही रहेगा, एन, एन कितना है, एन सी एक्स, ठीक, स्मॉल पी, स्मॉल पी क्या है अपना, हाफ की डिग्री एक्स, फिर स्मॉल क्यू की degree n minus x six minus five. Formula मैं यहाँ साइड में लिख देती हूँ, आप चाहो तो यहाँ पे देख लीजिए, ठीक है, क्लियर, क्योंकि यहाँ पे बार बार अपन नहीं लिखेंगे। प्लस यहाँ पर क्या आएगा, एन सी एक्स, पी की डिग्री एक्स, क्यू की डिग्री एन माइनस एक्स यानी सिक्स माइनस सिक्स। क्लियर हो गई बात? चलो ठीक। अब सिक्स सी फाइव ये ऑलरेडी हमने फर्स्ट पार्ट में सॉल्व किया था, तो उसकी वैल्यू कितनी आई थी, सिक्स, ठीक है, फर्स्ट पार्ट में सिक्स सी फाइव सॉल्व किया था, सिक्स आया था। अब यहाँ पर है हाफ की डिग्री फाइव और यहाँ पर है हाफ की डिग्री सिक्स माइनस फाइव यानी वन।
ठीक, अब ये है एन सी एन, तो यहाँ पर एक चीज और आप नोट कर लीजिए, हमने पढ़ा था एन सी एन या फिर एन सी जीरो, इसकी वैल्यू वन रहेगी कभी भी, ठीक है। एन सी एन और एन सी जीरो ये क्या होता है अपना वन, तो सिक्स सी सिक्स ये हो गया वन, यहाँ पर है हाफ की डिग्री सिक्स और यहाँ है हाफ की डिग्री सिक्स माइनस सिक्स यानी जीरो, ये हो गई हाफ की डिग्री सिक्स और यहाँ हाफ की डिग्री आ गई जीरो। अब किसी की भी डिग्री जीरो यानी वन, तो यहाँ बचा सिर्फ हाफ की डिग्री सिक्स, तो सॉल्व कर लेंगे तो ये तो अपना वही का वही आ जाएगा, सिक्स इंटू टू की डिग्री सिक्स यानी one upon sixty four plus यहाँ पर वन बचा, ये भी वन हो गया, यहाँ पर आ जाएगा वन अपॉन सिक्सटी फोर। और चाहो तो अगर सिंपली इसको सॉल्व करना तो दोनों के डिनोमिनेटर सेम है, बीच में लगा हुआ है प्लस, तो ये आ जाएगा six plus one seven upon sixty four. Clear, समझ में आ गई बात? तो लीजिए ये हो गया आपका सेकंड पार्ट खत्म, ठीक है। अब हम करेंगे इसका थर्ड पार्ट। सो, अब जो अपना थर्ड पार्ट है वो है एटमोस्ट फाइव सक्सेस, ज्यादा से ज्यादा फाइव सक्सेस। तो हमको ये चीज अच्छे तरीके से पता है कि ज्यादा से ज्यादा फाइव और उससे कम। तो देखो यहाँ पर क्या हो सकता है कि फाइव से और कम अगर आप जाते हैं तो हमको ये चीज पता है कि भाई हो सकता है कि हमको सक्सेस ना मिले, और सक्सेस नहीं मिले मतलब x इक्वल टू क्या हो गया, जीरो। ये हो सकता है कि एक सक्सेस मिल जाए, ये हो सकता है कि दो मिल जाए, ये हो सकता है कि तीन सक्सेस मिल जाए, हो सकता है फोर, हो सकता है फाइव, बट सबसे ज्यादा फाइव, इससे ज्यादा नहीं। एटमोस्ट ज्यादा से ज्यादा फाइव सक्सेस। समझ में आ गई बात? तो बस बात ही खत्म हो गई, ठीक है, है ना। तो यहाँ पर यही पूछा गया है कि एटमोस्ट फाइव सक्सेस, ज्यादा से ज्यादा। तो हो सकता है कि एक भी सक्सेस ना मिले, हो सकता है एक मिल जाए, दो मिल जाए, तीन मिल जाए, चार मिल जाए, पांच मिल जाए, लेकिन ज्यादा से ज्यादा पांच, पांच से ज्यादा नहीं। तो इन सभी की वैल्यू हमको फाइंड करनी होगी, यानी इनकी Probability फाइंड करनी होगी। तो चलिए कर लेते हैं। तो देखिए ये वैल्यूज तो अपने को पता ही है, एन पी क्यू, ठीक है। ये फॉर्मूला मैंने इसलिए लिख दिया ताकि आप कंफ्यूज ना हो। और N C N, N C zero equal to one होता है। तो चलो यहाँ पर लिखेंगे probability of at most five success, आपको लिखना है, मैं सिर्फ लिख रही हूँ एक्स एटमोस्ट फाइव सक्सेस, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा फाइव इसके इक्वल और इससे ज्यादा नहीं। तो ये सारी वैल्यू आ जाएंगी कि probability of x equal to zero plus probability of x equal to one plus probability of x equal to two plus probability of x equal to three plus probability of x equal to four plus probability of x equal to five. ये सब कुछ फाइंड करना है अपने को। तो देखो अब आपके पास दो चॉइस हैं। पहली चीज तो कि इसके लिए अलग फॉर्मूला लगाओ, इसके लिए अलग, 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 जो सीधा सीधा तरीका हमको दिखेगा ही सबसे पहले। और दूसरा तरीका क्या है कि हमको ये चीज पता है कि इसमें सिर्फ एक चीज और नहीं आ रही है, वो क्या नहीं आ रही है, x इक्वल टू सिक्स, ये नहीं आ रहा है इसमें बस।
बाकी अगर टोटल देखा जाए तो अगर टोटल अगर सिक्स भी इसमें आ जाता तो सबकी टोटल Probability क्या हो जाती? अगर आप ऐड कर दें probability of x equal to zero से लेके plus probability of x equal to six तक, तो सबकी Probability कितनी हो जाती? वन। ठीक है, बट यहाँ पर हमारे पास कहाँ से कहाँ तक है? जीरो से लेके फाइव तक। तो अगर इसकी Probability हमको चाहिए तो इस वाले को उस तरफ भेज देंगे। तो कहने का मतलब ये है कि probability of x equal to zero plus and so on probability of x equal to five equal to one minus probability of x equal to six. अगर आप फाइंड कर लेते हैं तो आपको इनकी अलग-अलग Probability फाइंड करने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ x इक्वल टू सिक्स की Probability फाइंड कर लीजिए, वन में से माइनस कर दीजिए, आपको यही का यही रिजल्ट मिलेगा। तो I hope आप बात समझ पाए होंगे। ठीक है, एटमोस्ट फाइव सक्सेस की बात हो रही है, अगर सिक्स भी इसमें आ जाएगा तो टोटल Probability वन हो जाएगी। ठीक है, तो टोटल Probability में से ये छह वाला जो नहीं आ रहा है इसको माइनस कर दो तो अपना काम बन जाएगा। तो बस वही अपन करेंगे। तो इस पूरे को अपन लिख सकते हैं one minus probability of x equal to six, पूरे को अपन ये लिख सकते हैं। बात समझ में आ गई? तो बस अब अपने को एक फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, अलग-अलग इतने सारे नहीं लगाने पड़ेंगे। तो one minus x equal to six के लिए फॉर्मूला अगर लगाते हैं, एक्स की जगह पे यहाँ सिक्स आ जाता है, तो एन अपना कितना है सिक्स सी सिक्स। ठीक है, फिर यहाँ पर अपना स्मॉल पी यानी सक्सेस, तो सक्सेस कितनी आई है, सक्सेस की Probability हाफ, डिग्री में एक्स, एक्स कितना है सिक्स, और यहाँ पर हाफ सिक्स माइनस सिक्स। ठीक है, तो ये क्या हो गया वन अपना एज इट इज रहने दो। अभी हमने देखा कि एन सी एन होता है अपना वन, हाफ की डिग्री सिक्स यानी कि वन अपॉन सिक्सटी फोर, और हाफ की डिग्री सिक्स माइनस सिक्स यानी जीरो, ये भी हो गया वन। तो देखो इसकी वैल्यू वन हो गई, इसकी वैल्यू वन हो गई, और इसकी डिग्री, अ, इसकी डिग्री अपन ने ओपन कर दी, हाफ की डिग्री सिक्स, तो ये हो गया। अब इसको सॉल्व कर लो तो ये सिक्सटी फोर माइनस वन ये आ जाएगा sixty three upon sixty four. लीजिए, तो ये आ गई आपकी probability of getting at most five. तो इस तरीके से आपका थर्ड पार्ट भी हो गया कंप्लीट। तो ये जो क्वेश्चंस है ना ये सिंपल बहुत है, बस आपको ये फॉर्मूला प्रॉपर लगाते आना चाहिए। आपका N C X factorial N upon N minus X factorial X, ये फॉर्मूला काम में आएगा। स्टार्टिंग में आपको ये, ये और ये तीनों चीजें फाइंड करना है। ठीक है, तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर वन हो गया कंप्लीट। अब हम देखेंगे next question, question number two. So next question अपना है क्वेश्चन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर वन अगर अच्छे तरीके से आपको समझ में आ गया तो क्वेश्चन नंबर टू में तो कुछ भी नहीं है। यहाँ पर हमको ये बोला जा रहा है कि a pair of dice is thrown four time. अब यहाँ पर दो डाई हैं लेकिन उनको कितनी बार थ्रो कर रहे हैं हम? चार बार। देखो दो डाई हैं तो हम कितनी बार थ्रो कर रहे हैं? हमने एक बार थ्रो किया, दूसरी बार किया, तीसरी बार किया, चौथी बार किया। तो ये हैं अपने ट्रायल्स। दो डाई को हम कितनी बार थ्रो कर रहे हैं? वन टू थ्री फोर, चार बार हम थ्रो कर रहे हैं। तो यहाँ पर नंबर ऑफ ट्रायल्स अपने कितने हो गए? सिक्स, पहली चीज। अब आगे बोला जा रहा है इफ गेटिंग अ डबलेट, तो भाई हमको ये चीज पता है कि चार बार अपन दो डाई को थ्रो कर रहे हैं तो दो डाई को थ्रो करने पर टोटल पॉसिबल आउटकम कितनी होती है? Thirty six. ये एक ट्रायल की अपन हमेशा टोटल आउटकम की बात करेंगे इसमें, ठीक है। अभी इससे पहले क्वेश्चन में हमने एक डाई को थ्रो किया था, कितनी बार? छह बार। तो हमने एक ट्रायल के लिए देखा था कि हमने भाई एक ट्रायल में अगर डाई को थ्रो करा तो छह ही आउटकम आएँगे। अब इसी तरीके से हमने अगर एक बार हम दो डाई को थ्रो कर रहे हैं तो थर्टी सिक्स आउटकम आएँगे। क्या क्या रहते हैं भाई हमको पता है, one one, one two, one three and one six, फिर two one and so on two six, ठीक है, three one, three two, three three, three four, three five, three six. इसी तरीके से अपना फोर वन से लेके फोर सिक्स तक, फाइव वन से लेके फाइव सिक्स तक और सिक्स वन से लेके सिक्स सिक्स तक, तो टोटल थर्टी सिक्स आउटकम होती हैं। लेकिन यहाँ पर बोला क्या जा रहा है, if getting a doublet is considered a success, तो मेन अपन पकड़ेंगे सक्सेस को। तो सक्सेस किसको बोला जा रहा है यहाँ पर? गेटिंग अ डबलेट। तो डबलेट का मतलब आपको बहुत अच्छे तरीके से पता होना चाहिए कि इस इन सभी में अगर दोनों डाई पे सेम नंबर आ जाए तो वो हमारा कहलाएगा डबलेट, ठीक है। कहने का मतलब सिंपल है कि यहाँ पर भी वन, यहाँ पर भी वन, यहाँ पर टू, यहाँ पर भी टू, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर भी थ्री, यहाँ पर फोर, यहाँ पर भी फोर, यहाँ पर फाइव, यहाँ पर भी फाइव और यहाँ पर सिक्स, यहाँ पर भी सिक्स। तो ये सारे हो जाएँगे आपके डबलेट। इसके अलावा कोई भी आउटकम ऐसा नहीं रहेगा भाई छह ही नंबर है, अगर छह ही नंबर आप अपने साथ वाले नंबर के साथ सेम आ जाएं, वन के साथ वन आ जाए, टू के साथ टू आ जाए, थ्री के साथ थ्री, फोर के साथ फोर, फाइव के साथ फाइव, सिक्स के साथ सिक्स, तो ये डबलेट हो जाएगा। इसके अलावा जो भी आउटकम रहेंगे वो फेलियर में कंसिडर हम करेंगे। तो आई होप आपको अब बात समझ में आई होगी, ठीक है। तो अब इसको अपन हटा देते हैं, ठीक। तो गेटिंग अ डबलेट का मतलब कौन कौन से आउटकम हो सकते हैं यहाँ पर आपके, one one, two two, three three, four four, five five, six six. बात समझ में आ गई, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहला काम जो Probability पूछी है उससे पहले हमको क्या फाइंड करना होता है, Probability ऑफ सक्सेस। तो सक्सेस है क्या, गेटिंग अ डबलेट। डबलेट के फेवर में कितने आउटकम हैं, छह। टोटल पॉसिबल आउटकम कितने, thirty six. Probability of failure find करेंगे तो इन छह को छोड़कर बाकी जो सारे आउटकम रहेंगे आपके, ठीक है, वो सारे के सारे आउटकम रहेंगे आपके फेलियर में कंसिडर आप करेंगे। तो तीस आउटकम थर्टी सिक्स में से जो बचे हुए छह को छोड़कर बचे हुए आउटकम रहेंगे थर्टी आउटकम। तो ये हो जाएगा ठीक है, सिक्स से कैंसिल कर दिया, six six are thirty six, six five are thirty six, six are thirty six. तो सक्सेस की Probability को स्मॉल पी से शो करते हैं, फेलियर की Probability को स्मॉल क्यू से। तो एन की वैल्यू, पी की वैल्यू, क्यू की वैल्यू आ गई। अब यहाँ पर हमसे क्या पूछा है, Probability of two success find करना है। क्या फाइंड करना है, Probability ऑफ टू सक्सेस, मतलब Probability of x equal to two find करना। मतलब स्मॉल एक्स अपना कितना है यहाँ पर टू। तो भाई अपने को ये चीज़ पता है कि Probability of x equal to x का फॉर्मूला होता है N C X, small P की डिग्री एक्स, स्मॉल क्यू की डिग्री एन माइनस एक्स। तो बस वैल्यूज रख देना है और आपका काम खत्म। तो यहाँ पर Probability of x equal to x की जगह पे कितना टू, और एन अपने को पता है सिक्स, ओ सॉरी फोर टाइम्स, तो फोर है ना। पेयर ऑफ डाई, दो डाई को थ्रो कर रहे हैं चार बार, तो फोर ट्रायल होंगे, है ना। तो फोर सी एक्स कितना है टू, और ये कितना आया पी अपना वन अपॉन सिक्स की डिग्री एक्स, एक्स कितना है अपना टू, और क्यू, क्यू मतलब फेलियर की Probability फाइव अपॉन सिक्स, तो एन माइनस एक्स, एन कितना है फोर माइनस टू टू। इसको सॉल्व कर लेना है, आपका काम बन गया। चलो कर लेते हैं। तो फोर सी टू, तो फॉर्मूला लगेगा अपना यहाँ पर, तो factorial four upon four minus two factorial two, और ये फैक्टोरियल टू आएगा ही आएगा, ठीक है। ये हो जाएगा वन अपॉन सिक्स की डिग्री टू, हाँ तो one six six are thirty six into twenty five upon thirty six. यहाँ पर देखें आप, ये हो जाएगा टू वन ज़ार टू, टू वन ज़ार टू, ठीक है। और इसको ओपन कर देंगे तो four into three into two into one, और इसको टू वन ज़ार टू, टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, ठीक है। तो इस फोर से ये four cancel, three to ज़ार सिक्स, सिक्स सिक्स ज़ार थर्टी सिक्स, लीजिए। तो बस ये छोटी छोटी चीज़ें अपने को सॉल्व करना है। सबसे पहली चीज़ हर क्वेश्चन में इस तरह के Probability of success, Probability of failure find करना है, एन की वैल्यू फाइंड कर लीजिए और फिर पूछा क्या है उस पर जाइए। तो इस तरीके से प्रॉपर क्वेश्चन करना है, एकदम प्रॉपर तरीका ये है आपका, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू हो गया है कंप्लीट। अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पर अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री। तो यहाँ पर अब सीधा सीधा कुछ नहीं बोला गया है, अपने को खुद देखना होगा कि क्या बोला गया और किस तरीके से अपन अपने एन की, पी की और क्यू की वैल्यू फाइंड करेंगे। देखो यहाँ पर सबसे पहले बोला गया है there are five percent defective item.
तो पहली ही जो लाइन है इसमें आपने देखा कि there are five percent defective items in a large bulk of items, यानी बहुत सारी चीजें हैं। अब वो यहाँ पर जो आइटम्स हैं वो कुछ भी हो सकते हैं, तो लार्ज बल्क ऑफ आइटम्स में फाइव परसेंट डिफेक्टिव आइटम है। आगे चलते हैं, बोला है what is the probability that a sample of ten items will include not more than one defective item. तो इसकी Probability पूछी है, लेकिन अपने से क्या बोला है, सैंपल ऑफ टेन आइटम्स, यानी कि इतने सारी चीजें हैं उनमें से हम जो सैंपल के लिए लेंगे वो लेंगे टेन आइटम्स। पहला आइटम, दूसरा, तीसरा, चौथा, इस तरीके से दस आइटम हम सैंपल के लिए लेंगे। तो कहने का मतलब ये हुआ कि अगर हम इसको चेक कर रहे हैं इसमें कितने डिफेक्टिव हैं और कितने नॉन डिफेक्टिव आइटम हैं, समझ रहे हैं बात को, तो हम दस आइटम्स का जो है सैंपल लेंगे। कहने का मतलब क्या हुआ कि डिफेक्टिव आइटम चेक करने के लिए हम दस आइटम्स को निकाल के देखेंगे। तो दस आइटम जो हैं मतलब ये हो गया आपका एन, यानी ट्रायल्स, ठीक है। तो भाई ये अपना बल्क ऑफ आइटम है, इसमें से अपन ने पहला आइटम निकाला, देखा कि भाई डिफेक्टिव है या नॉन डिफेक्टिव है, ठीक है, फिर रख दिया, फिर वापस निकाला, देखा कि डिफेक्टिव है या नॉन डिफेक्टिव है, फिर रख दिया। तो इस तरीके से अपन कितने सैंपल ले रहे हैं, टेन। तो इसी तरीके से वन से लेके टेन तक के सैंपल मतलब टेन ट्रायल्स, ठीक, क्लियर। तो सबसे पहली चीज तो यही हो गई, क्लियर। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बोला जा रहा है what is the probability that a sample of ten items will include not more than one defective item. Probability find करना है नॉट मोर देन वन, यानी सबसे ज्यादा वन या उसके इक्वल रहेगा, उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। भाई x is less than one, यानी कि वन के वन से या तो छोटा रहेगा या वन के इक्वल रहेगा, ठीक है। अब बात करते हैं, यहाँ पर बोला है there are five percent defective item, मतलब पूरी की पूरी डिफेक्टिव आइटम की बात हो रही है यहाँ पर, तो हम हमारी सक्सेस को डिफेक्टिव आइटम ही ले लेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि जो भी सक्सेस रहेगी, जो क्वेश्चन में अपने को दिया है, जिसके बारे में बात हो रही है, उसी को अपन सक्सेस लेकर चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने सक्सेस लिया गेटिंग डिफेक्टिव आइटम, क्योंकि यहाँ पर भी डिफेक्टिव की बात हो रही है, यहाँ पर डिफेक्टिव आइटम के अपने को फाइव परसेंट दिया है कि इतने सारे सामान में पांच परसेंट डिफेक्टिव आइटम हैं, ओके, ठीक है। और अपना जो एक्स रहेगा वो रहेगा नंबर ऑफ सक्सेस, ये तो अपने को पता ही है, ठीक है। अब बस, अब अपना काम बन गया। सो अब अपन चलेंगे, अब अपन फाइंड करेंगे probability of getting success.
इसका क्या मतलब हुआ कि सक्सेस किसको बोला है हमने, गेटिंग डिफेक्टिव आइटम। तो पहले से ही ये चीज़ हमको दी है। अब आप बोलेंगे क्योंकि हमको तो पता ही नहीं है कि टोटल पूरा, अ, कितना सारा सामान है, उसमें से कितना डिफेक्टिव है। तो यहाँ पर सीधा सीधा पहली लाइन में दिया है कि पूरे सारा का सारा बल्क ऑफ आइटम है, इसमें फाइव परसेंट डिफेक्टिव आइटम है, फाइव परसेंट डिफेक्टिव आइटम है, तो डिफेक्टिव की ही Probability हो जाएगी सक्सेस, तो फाइव परसेंट। क्लियर। चलो अब Probability ऑफ नॉन डिफेक्टिव यानी फेलियर, स्मॉल क्यू। तो हमको ये चीज़ पता है कि भाई कभी अगर अपने पास सारी चीज़ें नहीं दी हैं तो आपको ये चीज़ पता है कि probability of getting success plus probability of getting failure equal to one होता है। फेलियर की Probability चाहिए तो वन में से सक्सेस की Probability माइनस कर दो, आपका काम बन जाएगा। तो वन माइनस स्मॉल पी, तो ये हो जाएगा आपका one minus five upon hundred, तो ये हो जाएगा hundred minus five, ninety five over hundred. Clear, ठीक है। चलो ठीक है, तो अपने पास एन की वैल्यू आ गई, ठीक है, इसके बाद स्मॉल पी स्मॉल क्यू की वैल्यू आ गई। अब अपने को, और चाहे तो उसको कैंसिल कर दीजिए, ठीक है, तो ये हो गया। अब अपन आते हैं अपने को पूछा क्या है कि, आ, Probability ऑफ गेटिंग, आ, हाँ, ten items will include not more than one defective item, यानी ये जो हैं ये वन से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, वन के इक्वल हो सकता है बट वन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो हमको ये चीज़ पता है कि भाई टेन आइटम्स हम टेन बार ट्रायल कर रहे हैं, तो ये हो सकता है कि हमको एक बार भी डिफेक्टिव आइटम ना मिले, मतलब, या फिर ये हो सकता है कि एक बार डिफेक्टिव आइटम मिल जाए इस कंडीशन के लिए, क्योंकि मोर देन वन की बात हो रही है कि वन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो समझ में आई बात कि हमने निकाला तो हो सकता है कि एक भी डिफेक्टिव आइटम ना निकले, फिर वापस रखा, फिर निकाला तो हो सकता है एक डिफेक्टिव आइटम निकल जाए, ये दो ही कंडीशन हो सकती हैं। अब यहाँ पर फॉर्मूला अपना वही लगेगा, एन, हम्म, चलो लिख लेते हैं, एन कितना है अपना टेन, टेन सी एक्स जीरो है ना, पी, पी कितना है वन अपॉइंट ट्वेंटी की डिग्री एक्स और नाइनटीन अपॉइंट ट्वेंटी की डिग्री टेन माइनस जीरो यानी टेन। बात क्लियर हो गई, ठीक है। अब यहाँ लगाइए प्लस टेन सी वन, ठीक है, और पी कितना है अपना वन अपॉइंट ट्वेंटी की डिग्री वन और नाइनटीन अपॉइंट ट्वेंटी की डिग्री नाइन, क्योंकि टेन माइनस वन नाइन। बस इसको सॉल्व कर लेना है, आपका काम बन जाएगा। तो कैसे करें इसको सॉल्व, तो देखिए ये जो है एन सी जीरो आ गया, तो ये तो हो गया वन, यहाँ लिखते हैं ये हो गया वन, ये हो गया वन, बचा क्या ये। और टेन सी वन को सॉल्व करेंगे अगर आप, ये कितना हो जाएगा factorial ten, ten minus one factorial nine और factorial one, factorial ten into factorial nine, factorial nine और ये वन, इससे कैंसिल, टेन आ जाएगा, ठीक। Ten into one upon twenty as it is की डिग्री वन, और ये है अपना नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी की डिग्री नाइन, ठीक है। समझ में आ गई बात भाई। ये वन हो गया, इसकी डिग्री जीरो, ये वन हो गया, ये एज इट इज लिख दिया अपन ने। टेन सी वन टेन हो गया, वन अपॉन ट्वेंटी की डिग्री वन, वन अपॉन ट्वेंटी और ये एज इट इज। अब आप देखें दोनों जगह से, दोनों जगह से जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, दोनों जगह से आप कॉमन ले सकते हैं नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी की डिग्री नाइन, क्योंकि यहाँ टेन ज़्यादा या नाइन। इसके बाद अंदर ब्रैकेट के बचेगा nineteen upon twenty plus one upon, या फिर ट्वेंटी रहने दो, आसान रहेगा, टेन अपॉन ट्वेंटी, ठीक है। समझ में आई बात भाई। यहाँ से नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी की डिग्री नाइन कॉमन आ गया, तो यहाँ वन, यहाँ कुछ नहीं बचा, सिर्फ बचा टेन अपॉन ट्वेंटी प्लस यहाँ से निकल गया नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी की डिग्री नाइन, तो वन नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी बचा, तो ये आ जाएगा नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी की डिग्री नाइन। इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये आ जाएगा आपका ट्वेंटी नाइन अपॉन ट्वेंटी। बस ये आ गया आपका आंसर, ठीक है। प्रॉपर लिख देते हैं अपन, ट्वेंटी नाइन अपॉन ट्वेंटी और नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी की डिग्री नाइन। लीजिए हो गया अपना क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट। तो नेक्स्ट है अपना क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें भी तीन पार्ट हैं, ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट अभी हमने लिखा हुआ है, five cards are drawn successively with replacement from a well shuffled deck of 52 card. तो प्लेइंग कार्ड अपने टोटल 52 होते हैं, तो अपने को पता ही है। इसमें से पाँच कार्ड निकाल रहे हैं सक्सेसिवली, मतलब एक के बाद एक, लेकिन यहाँ पर वर्ड यूज हुआ है विद रिप्लेसमेंट, मतलब 52 कार्ड है, ठीक है। पहला ट्रायल, फर्स्ट ट्रायल मतलब जब पहली बार निकाला, ठीक है, कार्ड देखा और वापस रख दिया, ठीक है, देखा और वापस रख दिया, तो 52 कार्ड टोटल 52 ही रहेंगे अपने सेकंड ट्रायल के लिए। तो मतलब हर ट्रायल में आप जाएँगे तो Probability पर फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि विद रिप्लेसमेंट वर्ड यूज हुआ है, मतलब अपने जो ट्रायल्स रहेंगे ये इंडिपेंडेंट ट्रायल्स रहेंगे और सभी में सक्सेस की Probability सेम रहेगी। ये अपन ने पढ़ा था बर्नौली ट्रायल्स में, यानी बर्नौली ट्रायल्स को बर्नौली ट्रायल्स क्यों कहते हैं वो कंडीशंस में, ठीक है। तो इतनी बात समझ में आ गई। अब कितने कार्ड निकल रहे हैं, पाँच कार्ड निकल रहे हैं, तो मतलब पाँच ट्रायल हो गए। तो यहाँ पर थोड़ा सा शॉर्टकट में अपन करेंगे, सेकंड क्वेश्चन जिस तरीके से किया था वैसे ही सिस्टमेटिक आपको करना है, ठीक है। तो एन हो गया अपना फाइव, क्योंकि पाँच कार्ड निकल रहे हैं। अब इसके बाद बोला जा रहा है What is the probability that all the five cards are spades? तो यहाँ पर सक्सेस के बारे में कुछ बोला नहीं गया है, तो अब सक्सेस किसको लें? तो आप इसका फर्स्ट पार्ट देखेंगे तो इसमें भी five cards are spades, second में भी स्पेड की बात हो रही है और थर्ड में भी स्पेड की बात हो रही है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो चीज़ पूछी है, ठीक है, जैसे फर्स्ट पार्ट में स्पेड पूछा है तो यहाँ पर सक्सेस अपन स्पेड को लेकर चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अपन ने लिया सक्सेस किसको, गेटिंग स्पेड, ठीक है। तो बस यहाँ पर अपने को ये चीज़ पता होनी चाहिए कि अपन अपने टोटल 52 कार्ड होते हैं, ठीक है, जिसमें से स्पेड, क्लब्स, डायमंड्स और हार्ट्स, मेन ये चार पार्ट में अपने कार्ड्स डिवाइड होते हैं, जो कि ये 13, 13, 13, 13 होते हैं, अपने को ये चीज़ पता है। तो यहाँ पर अगर गेटिंग स्पेड की बात हो रही है तो जब अपन Probability ऑफ सक्सेस फाइंड करेंगे तो सक्सेस के फेवर में कितने आउटकम होंगे, स्पेड कितने होते हैं, 13, तो number of favourable outcome over total possible outcome, ठीक है, समझ में आई बात। 13 स्पेड होते हैं, 13 क्लब होते हैं, 13 डायमंड होते हैं और 13 हार्ट होते हैं, जिसमें से ये दोनों ब्लैक होते हैं और ये दोनों अपने रेड होते हैं, कलर्स की बात करें तो, ठीक है। तो खैर ये तो आपको पता ही होगा, ठीक है। तो ये हो गया। और Probability ऑफ फेलियर और फाइंड कर लेते हैं, तो इसके लिए कुछ नहीं है, 13 के अलावा जो कार्ड है आपके 39 ओवर 52, क्लियर हो गई बात, इनको कैंसिल कर दीजिए, ठीक। और सक्सेस की Probability को स्मॉल पी से, फेलियर की Probability को स्मॉल क्यू से शो करते हैं। तो ये चीज़ सबसे पहले अपने को फाइंड कर लेना है। अब आते हैं अपन अपने फर्स्ट पार्ट में। यहाँ पर बोला है probability of all the five cards are spade, यानी पाँच ट्रायल जो हैं, तो मतलब पहली बार में भी स्पेड आए, दूसरी बार में भी, तीसरी बार में भी, चौथी बार में भी, पांचवी बार में भी। मतलब x इक्वल टू एक्स के लिए सबसे पहले तो फॉर्मूला लिख लेते हैं अपन। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है अपना, एन सी एक्स, पी की डिग्री एक्स, क्यू की डिग्री एन माइनस एक्स। अब अपन आते हैं अपने फर्स्ट पे। तो यहाँ बोला है कि सारे के सारे कार्ड अपने जो हैं, यानी x equal to five card जो है वो स्पेड्स होने चाहिए। तो ठीक है, फॉर्मूले में वैल्यू रख दो और काम खत्म अपना, ठीक है। तो एन कितना है अपना, फाइव, सी फाइव और पी यानी कि probability of success one upon four, probability of failure अपना थ्री अपॉन फोर, ठीक है। और एन माइनस एक्स यानी एन कितना है फाइव और एक्स भी फाइव है, यानी five minus five zero. Solve कर लीजिए तो एन सी एन अपना वन, ठीक है, और यहाँ पर वन की डिग्री फाइव वन, फोर की डिग्री फाइव, ये हो जाएगा अपना वन जीरो टू फोर, और फाइव माइनस फाइव यानी जीरो, तो किसी की भी डिग्री जीरो यानी कि वन, तो ये आ गया अपना one upon one zero two four. लीजिए फर्स्ट पार्ट खत्म। अब सेकंड पे आते हैं। Only three cards are spades, कुछ दिक्कत नहीं है भाई, x की जगह पे थ्री आ गया बस, तो probability of x equal to three, ठीक है। तो फॉर्मूला अपना यही वाला रहेगा। यहाँ रखिए n कितना है अपना फाइव सी, x कितना है यहाँ पर थ्री, सक्सेस वन अपॉन फोर, इसकी डिग्री क्या आती है x, x यहाँ पर कितना है थ्री, फेलियर है थ्री अपॉन फोर, और यहाँ पर आएगा n माइनस एक्स यानी फाइव माइनस थ्री। सॉल्व कर लेते हैं तो five C three factorial five upon five minus three और फैक्टोरियल थ्री, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा five into four into factorial three upon five minus three factorial two, factorial two होता है टू वन ज़ार टू और फैक्टोरियल थ्री, इससे ये कैंसिल हो गया, टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, फाइव टू ज़ार टेन आ जाएगा, ठीक। तो इनको तो आप रफली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो फाइव सी थ्री को सॉल्व करने पे अपना आ गया टेन, ठीक। वन अपॉन फोर की डिग्री थ्री, तो वन की degree three, one, four four ज़ार सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर ज़ार सिक्सटी फोर, थ्री की डिग्री, अब five minus three two, three three ज़ार नाइन, ठीक है, और फाइव माइनस थ्री की डिग्री टू, तो फोर फोर ज़ार सिक्सटीन। इसको कैंसिल कर लेते हैं, टू फाइव ज़ार टेन, टू एट ज़ार सिक्सटीन, फाइव नाइन ज़ार forty five upon, second part भी हो गया खत्म। अब थर्ड का करते हैं अपन। नन इज अ स्पेड, यानी अपन पांच बार कार्ड निकाल रहे हैं ना, हाँ पांच बार कार्ड निकाल रहे हैं, पांचों में एक बार भी स्पेड ना आए, तो एक बार भी स्पेड नहीं आ रहा, मतलब सक्सेस कितनी हुई जीरो। इसका मतलब हुआ probability of x equal to zero, तो एक्स की जगह पे अपने को जीरो रखना है। तो ये फॉर्मूला रहा, एन कितना है फाइव सी जीरो, एक्स की जगह पे जीरो, सक्सेस यानी कि वन अपॉन फोर, इसकी डिग्री एक्स, एक्स की डिग्री एक्स क्या है अपना जीरो, ठीक, और थ्री अपॉन फोर और एन माइनस एक्स यानी फाइव माइनस जीरो फाइव, बस इसको सॉल्व कर लीजिए। तो एन सी जीरो अपना क्या होता है वन, वन अपॉन फोर की डिग्री जीरो यानी कि वन, इसको सॉल्व कर लो, थ्री की डिग्री फाइव ये हो जाएगा टू फोर्टी थ्री और फोर की डिग्री फाइव हो जाएगा वन जीरो टू फोर, तो वन तो वन ही है, तो ये हो गया two forty three upon one zero two four. लीजिए ये आ गया आपका आंसर थर्ड वाले का, ठीक है। तो लीजिए एक ही बार में हमने हमारा ये कर लिया फर्स्ट पार्ट, ये कर लिया सेकंड पार्ट और ये कर लिया अपना थर्ड पार्ट, ठीक। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर फोर हो गया हमारा कंप्लीट। इसको नोट करना है तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। बाकी आज की क्लास में हम बस इतना ही करेंगे। आज की क्लास में हमारी Exercise 13.5 के चार क्वेश्चन कंप्लीट हो गए और आई होप के क्वेश्चंस आपको अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे। आगे के क्वेश्चन एक बार खुद से ट्राई करके देखना है, हालांकि मैं कराऊंगी, जो नेक्स्ट क्लास रहेगी उसमें हम आगे के क्वेश्चन कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। सो आई होप कि आज की क्लास में हमने जो क्वेश्चन किए हैं ये आपको अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे, वीडियो भी पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।